हेलो दोस्तों, मेरा नाम है rajni bansal और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ high school English grammar and composition by Wren and Martin का Chapter-2 which is subject and predicate. तो आइए जानते हैं क्या होते हैं subject और predicate. When we make a sentence we name some person और थिंग और say something about that person और थिंग। जब भी हम कोई वाक्य बनाते हैं, sentence बनाते हैं, तो एक तो हम किसी व्यक्ति के बारे में या किसी वस्तु के बारे में, किसी चीज़ के बारे में बताते हैं कि वो क्या है, या फिर उस पर्टिकुलर व्यक्ति या वस्तु की बारे में कोई इन्फॉर्मेशन देते हैं। यानी कि नंबर एक तो हम जब कोई वाक्य बनाते हैं तो हम इन दो चीज़ों का ध्यान रखते हैं कि कोई भी sentence बनाते हुए हम एक तो हम उस व्यक्ति या वस्तु के बारे में बताते हैं कि वो चीज़ क्या है, वो पर्सन कौन है, या फिर हम उसके बारे में और एडिशनल जानकारी देते हैं। In other words we must have a subject to speak about and we must say और predicate something about that subject. या फिर हम ये भी कह सकते हैं दूसरे शब्दों में कि हमारे पास कोई भी वाक्य बनाते हुए एक subject होना चाहिए और एक predicate होना चाहिए। अब subject क्या होता है, जिसके बारे में हमें बात करनी है, और predicate मतलब कहना, किसी बात को कहना, किसी चीज़ का वर्णन करना, किसी चीज़ को बताना ही predicate करना होता है। Hence every sentence has two parts. इस तरह से हर sentence के दो पार्ट होते हैं। The part which names the person और thing we are speaking about, this is called the subject of the sentence. First part तो वो होता है जिसमें हम किसी पर्सन या किसी चीज़ की के बारे में हम कोई बात करते हैं, वो पर्सन जिसके बारे में कोई बात की जाती है, वो वस्तु जिसके बारे में कोई बात की गई है sentence में, वो subject होता है sentence का। और जो इसका सेकंड पार्ट है, the part which tells something about the subject, this is called the predicate of the sentence. और इसका दूसरा पार्ट होता है कि sentence जो subject है उसके बारे में क्या कहा है, वो जो कुछ भी हमने कहा है वो सब predicate होता है। Now let's take an example. जैसे हमारे पास ये एग्जाम्पल है, she is beautiful, she is beautiful. तो अब इसमें हमें जो subject है वो subject क्या हुआ, शी, क्योंकि हम शी की बात कर रहे हैं, वह खूबसूरत है, she is beautiful. तो यहाँ पे subject हुआ शी, और subject के बाद जो भी बच गया sentence में वो सब predicate हुआ। Is beautiful is the predicate.
Next, the subject of a sentence usually comes first but occasionally it is put after the predicate. अक्सर क्या होता है कि जो sentence होता है उसमें subject सबसे पहले आ जाता है, स्टार्टिंग में आ जाता है और उसके बाद predicate आता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, अब जैसे हमने ये sentence लिया था शी इज़ ब्यूटीफुल, तो इसमें शी सबसे पहले आ गया जिसकी हमने बात की है, जो डूअर ऑफ द एक्शन है, subject है जो, और इज़ ब्यूटीफुल इसमें predicate था। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है और ऐसा पोइट्री में ज़्यादातर देखने को मिलता है कि हमारा जो subject है वो predicate के बाद आ जाता है। जैसे हेयर कम्स द बस, इसका क्या मतलब है? हेयर कम्स द बस मतलब हम बहुत देर से वेट कर रहे हैं बस की, बस आ नहीं रही, आ नहीं रही, आ नहीं रही, तभी हमको अचानक से दिख जाती है, अरे बस आ गई। तो वो यहाँ पे हेयर कम्स द बस, यहाँ बात बस की हो रही है, लेकिन यहाँ पे subject जो कि द बस है इस sentence में वो हमने लास्ट में रखा है। Next is sweet are the uses of adversity. अब एडवर्सिटी का मतलब है एडवर्स कंडीशंस। ये लाइन विलियम शेक्सपियर के famous play as you like it से ली गई है। ये वाला चैप्टर, ये वाला प्ले मैं आपको जब आपका को मैं आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड की प्रिपरेशन कराऊंगी उस वक्त करवाऊंगी। आपके आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड के सिलेबस में as you like it given है, तब वहाँ अच्छे से क्लैरिफाई करूँगी मैं इसको। लेकिन आज ये देखते हैं sweet are the uses of adversity, means adversity के जो यूजेस का मतलब है कॉन्सिक्वेंसेज हेयर, कि एडवर्सिटी, एडवर्स सिचुएशंस के जो परिणाम होते हैं वो अच्छे होते हैं। तो यहाँ पे क्या है subject, एडवर्सिटी, क्योंकि हम एडवर्सिटी की बात कर रहे हैं, यहाँ एडवर्सिटी के बारे में बात कर रहे हैं। In imperative sentences the subject is left out. जो इम्पेरेटिव सेंटेंसेस होते हैं, अब जैसे हमने कल बात की थी अपने प्रीवियस लेक्चर में कि काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस कौन-कौन से होते हैं, तो उसमें इम्पेरेटिव sentence कौन से होते हैं जिनमें ऑर्डर या फिर रिक्वेस्ट की जाती है। तो जब हमने कहा सिट डाउन, बैठिए या फिर बैठ जाइए, तो इसमें सिट डाउन में हम क्या बोलना चाहते हैं, आप बैठ जाइए, यू सिट डाउन। तो इसमें यू जो है उसको हमने नहीं बोला है और ये अंडरस्टूड है। सिट डाउन कि हम सामने जो हमारे है उसी को सिट डाउन बोल, बोल रहे हैं कि आप बैठ जाइए। थैंक हिम मतलब यू थैंक हिम, आप उनका धन्यवाद करें। अब मेरे ख्याल से आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि subject क्या है और predicate क्या है। आइए देखते हैं इसकी एक्सरसाइज पर। In the following sentences separate the subject and the predicate. अब हमने जो इस एक्स-, इस चैप्टर में सीखा है वही इस एक्सरसाइज में करना है कि जो subject है और predicate है उनको अलग-अलग करना है इन सेंटेंसेस में। The first sentence is the cackling of geese saved Rome.
अब यहाँ पे किसकी बात हो रही है? गीज, गीज आपको पता ही है, गूज का नंबर है, प्लूरल नंबर है। तो गीज की कैकलिंग ने रोम को बचा लिया। तो यहाँ बात किसकी हो रही है? द कैकलिंग ऑफ गीज। तो यहाँ subject क्या हुआ? द कैकलिंग ऑफ गीज, और सेव्ड रोम क्या हुआ? Predicate. Next, the boy stood on a burning, burning deck. Subject the boy, क्योंकि बॉय की बात हो रही है, predicate stood on the burning deck. Next is Tubal Cain was a man of might. Tubal Cain subject और predicate है was a man of might. The singing of the birds delights us. अब यहाँ पे हमने बात किसकी कर रही है? The singing of the birds, तो ये क्या हुआ? Subject और predicate हुआ delights us. Next is Miss Kitty was rude at the table one day. हम बात कर रहे हैं मिस किटी की, तो यहाँ subject हुआ मिस किटी और जो predicate है वो हुआ was rude at the table one day. Next is he has a good memory. Subject is he, has a good memory is predicate. Next, bad habits grow unconsciously. Subject bad habits, grow unconsciously क्या हुआ? Predicate. The earth revolves round the sun. अब यहाँ बात हम the earth की कर रहे हैं तो subject भी the earth हुआ क्योंकि अर्थ ही घूम, घूमती है सन के चारों तरफ। Revolves round the sun is the predicate. Next, nature is the best physician. Nature होगा इसमें subject और इज द बेस्ट फिजिशियन होगा predicate. Edison invented the phonograph. यहाँ पे डूअर ऑफ द एक्शन कौन है, काम कौन कर रहा है? एडिसन कर रहा है। एडिसन की बात चल रही है तो यहाँ पे subject हुआ एडिसन और invented the phonograph is the predicate. The sea hath many thousand sands. Now friends don't confuse, अब आप कंफ्यूज मत होइएगा H A T H hath देखकर। हैथ जो है ये शेक्सपियरियन इंग्लिश में यूज़ किया जाता है और इस, इसका मतलब भी एच ए एस होता है। उनका प्रोनाउंसिएशन ऐसा है कि वो हैज़ को हैथ बोलते हैं। तो the sea has many thousand sands, तो हैज़ मैनी थाउजेंड सैंड्स ये हुआ predicate और क्योंकि यहाँ सी द सी की बात हो रही है तो द सी हुआ subject. We can not pump the ocean dry, we यहाँ subject हुआ और can not pump the ocean dry हुआ predicate. Borrowed garments never fit well, यानी बोरो किए हुए, उधार लिए हुए कपड़े कभी भी फिट नहीं होते अच्छी तरह। तो बोरोड गारमेंट्स की बात चल रही है तो बोरोड गारमेंट्स हुए यहाँ पे subject और नेवर फिट वेल हुआ predicate. Next is the early bird catches the worm. The early bird is the subject, catches the worm is the predicate. All matter is indestructible.
All matter is the subject और in is indestructible is the predicate. Next is Islamabad is the capital of Pakistan. Islamabad subject, is the capital of Pakistan object. We should profit by experience. We is the subject and should profit by experience क्या होगा? Predicate. All roads lead to Rome. All roads होगा subject, लीड टू रोम होगा predicate. A guilty conscience needs no excuse. यहाँ हम अ गिल्टी कॉन्शियंस की बात कर रहे हैं तो अ गिल्टी कॉन्शियंस होगा subject, नीड्स नो एक्सक्यूज होगा predicate. The beautiful rainbow soon faded away. The beautiful rainbow होगा subject, सून फेडेड अवे होगा predicate. No matter can serve two masters. No, no man can serve two masters. No man होगा subject, can serve two masters होगा predicate. A sick room should be well aired. A sick room होगा subject, should be well aired होगा predicate. The dew drops glitter in the sunshine. The dew drops होगा subject, glitter in the sunshine होगा predicate. I shot an arrow into the air. I होगा इसमें subject, shot an arrow into the air होगा predicate. A barking sound the shepherd hears. अब इस पे ध्यान दीजिए मेरे friends, a barking sound the shepherd hears. अब यहाँ पे subject होगा द शेफर्ड, क्योंकि एक भौंकने की आवाज़ किसको सुनाई दी? शेफर्ड को। शेफर्ड ने एक भौं भौं की, भौंकने की आवाज़ सुनी। तो यहाँ पे बात किसकी हो रही है? शेफर्ड की हो रही है कि शेफर्ड सुनने का काम कौन कर रहा है? शेफर्ड कर रहा है ना। तो यहाँ पे subject हुआ the shepherd, a barking sound hears, ये क्या होगा? Predicate. On the top of the hill lives a hermit. अब इस sentence में भी देखिए कि पहाड़ी के ऊपर रहता है, कौन रहता है? एक संन्यासी रहता है, एक साधु रहता है। तो यहाँ हम बात किसकी कर रहे हैं? साधु की, अ हर्मिट की। तो यहाँ पे अ हर्मिट हुआ subject और on the top of the hill lives, ये क्या हुआ? Predicate. तो फ्रेंड्स यहाँ हमारा सेकंड चैप्टर भी कंप्लीट हो गया है with its exercise. I hope आपको क्लियर हुआ होगा, इसके पूरे सारे कॉन्सेप्ट्स अच्छे से समझ आए होंगे। तो आज के लिए इतना ही। आप प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ इस पर कमेंट कीजिए। यदि आपको कोई और टॉपिक आप पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज़ उसको भी मेंशन कीजिए। ये हमारी सीरीज़ का सेकेंड चैप्टर कंप्लीट हुआ और कल हम मिलते हैं इसके थर्ड चैप्टर्स के पास के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।